तो Ant-Man and the Wasp Quantumania में हमें दो क्रेडिट्स देखने को मिला है जो कैंग को और भी हाइट्स पे लेकर जाता है। तो सबसे पहले मूवी के लास्ट में अपना कैंग मर जाता है, जैसा कि हमने मूवी में देखा था। तो उसी चीज को डिस्कस करते हुए हमें तीन कैंग के वेरिएंट्स दिखाए गए Mid Credit Scene में, जिसमें सबसे पहले हम रामाटुट को देख सकते हैं और उसी के बाद हमें इमॉर्टस को भी दिखाया जाता है। और एक और कैंग है जो मुझे प्रोबेबली लग रहा है कि ये तुमको प्राइम कैंग हो सकता है, क्योंकि इसके रिलेटेड कॉमिक्स खोजना बहुत ही मुश्किल है, या फिर मार्वल ने एक नया ही कैंग वेरिएंट बना दिया हो मूवी के लिए। अगर तुमको नहीं पता कि रामाटुट कौन है, तो रामाटुट एक कैंग का वेरिएंट है जो फ्यूचर से आता है पास्ट में राज करने के लिए। वो पास्ट में आके अपना एक साम्राज्य बनाता है जिससे फैंटास्टिक फोर रोक देते हैं और रामाटुट वहां से भाग करके फ्यूचर में वापस चला जाता है। तुम इमॉर्टल्स को बेसिकली कैंग का लीडर कह सकते हो, जैसे कि अपना ही हू रिमेन्स था। ही हू रिमेन्स इमॉर्टल के ऊपर ही बनाया गया था, पर मार्वल वालों ने यहाँ इमॉर्टल को ही ला दिया। बेसिकली इमॉर्टल्स टाइम के एंड पर रहता है, टाइम के छोर पर रहता है, जैसा कि अपना ही हू रिमेन्स था। और इमॉर्टल्स का काम होता है कि वो टाइमलाइन को टाइम ट्रेवलर से प्रोटेक्ट करता है और उसने कई बार फैंटास्टिक फोर की हेल्प भी की है। तो चलो मिड क्रेडिट पे बढ़ते हैं। तो मिड क्रेडिट के शुरुआत पे हम बहुत मतलब बहुत सारे कैंग्स के वेरिएंट्स को देख सकते हैं और ये सीन एग्जैक्टली कॉमिक से उठा करके लाइव एक्शन में बना दिया गया है। और ये जो कैंग्स का ग्रुप है इसे काउंसिल ऑफ कैंग भी बोला जाता है कॉमिक में, लेकिन मूवी में हमें इसके बारे में कुछ बताया नहीं गया अभी तो, जहां ये लोग सारे चीजों पे मिलजुल करके फैसला लेते हैं। और मूवी में कैंग बोलता भी है कि उन्होंने मुझे निकाल बाहर कर दिया, तो वो कैंग मूवी वाला इन्हीं के बारे में बात कर रहा था। Then mid credit में आगे बढ़े तो एक कैंग बोलता है जिसे हम लोगों ने निकाला था वो अब मर गया है। फिर रामाटोट बोलता है तुम श्योर हो वो मर चुका है? फिर एक कैंग का वेरिएंट बोलता है अब ये कंफर्म नहीं कि प्राइम कैंग है कोई और है, अगर वो मरा नहीं होता तो मैं तुमको यहाँ बुलाता भी नहीं। फिर रामाटोट बोलता है तुमको तो बुरा लग रहा होगा कि तुमने उसे खुद नहीं मार पाया। फिर इमॉर्टस बोलता है हम में से किसी ने उसे नहीं मारा, उन्होंने मारा, मतलब यहाँ पे एवेंजर सुपर हीरो की बात की जा रही थी। फिर इमॉर्टस बोलता है उन्हें मल्टीवर्स के बारे में पता चल गया है, अगर हमने उन्हें नहीं रोका तो हमने जो कुछ आज तक बनाया है वो सब हथिया लेंगे। फिर हम वहां देखते हैं कि कैंग्स के बहुत सारे वेरिएंट्स अलग अलग टाइमलाइन से अलग अलग यूनिवर्स से आते जा रहे हैं। अब इमॉर्टल्स, रामाटोट, प्राइम कैंग मिल के डिसाइड करेंगे कि अब करना क्या है सुपर हीरोज का। अब मुझे यहाँ ऐसा लगता है कि इस Mid Credit Scene ने मार्वल के दो मूवी को बड़े आराम से सेट कर दिया है। एक तो kang dynasty हो गया जहां हमें मिड क्रेडिट में ही काउंसिल ऑफ कैंग को दिखा दिया गया है, और Ant-Man मूवी से एक और से पता चलती है कि अपने सुपर हीरो के नए ग्रुप कैंग्स को तो हरा ही सकते हैं मिलजुल करके, एक कैंग को तो हरा ही सकते हैं मिलजुल करके। और दूसरी मूवी को सेट करती है फैंटास्टिक फोर को, जहां हमें रामाटोट को दिखाई दिया गया है। तो अब रामाटोट ही बड़े आराम से फैंटास्टिक फोर का मेन विलन हो सकता है, लेकिन अगर यहाँ डॉक्टर डूम को भी बता देते मजा ही आ जाता। तो चलो अब बात करते हैं Post Credit Scene की।
जहां हम देख सकते हैं कि लोकी और मॉर्बियस भी है। और यहाँ हमें एक और नया कैंग का वेरिएंट देखने को मिलता है, victor timely. तो victor timely एक इन्वेंटर है जो पास्ट में आता है और एक टाउन बनाता है अपने ही नाम से, क्योंकि वो आगे चल करके सारे जगह पर राज करना चाहता है, फ्यूचर में कॉन्कर करना चाहता है, यानी राज करना चाहता है। अब लोकी तो तुरंत कैंग को देखते ही पहचान जाता है, पर यहाँ मॉर्बियस कैंग को नहीं पहचान पाता है because उसने आज तक कभी कैंग को देखा ही नहीं है। तो यहाँ हो सकता है कि लोकी मॉर्बियस को मना करके इस जगह पर लेके आता है। अब ऐसा भी हो सकता है कि लोकी और मॉर्बियस निकले हैं कैंग से डील करने के लिए। जहां जहां पे कैंग होगा वहां वहां पे ये सब जा जा करके कैंग से डील करेंगे, फिर उसको मारने की कोशिश करेंगे। अब सबसे बड़ा सवाल, क्या मूवी वाला कैंग मर गया है? तो देखो, मेरे को नहीं लगता कि वो मर गया होगा, because वो क्वांटम रेल में भी और भी छोटा हो गया है और वो वहां से बाहर नहीं निकलने वाला शायद। अगर वो वहां से बाहर निकल के आ भी जाए तो क्या ही फर्क पड़ता है, जहां इतने सारे इन्फिनिटी कैंग्स हैं उसके सामने एक कैंग क्या ही कर लेगा। Ant-Man मूवी से एक चीज जरूर कंफर्म हो गई कि आने वाले मूवीज के लिए हम ज्यादा एक्साइटेड हो सकते हैं because of Kang, क्योंकि हमें हर एक मूवी में कैंग देखने को मिलने वाला है। लोकी, मिस मार्वल और अपना kang dynasty, फैंटास्टिक फोर, ये सब तो है ही। तो बस यही था मिड क्रेडिट पोस्ट क्रेडिट का ब्रेकडाउन। तुम बताओ तुमको कैसी लगी ये मूवी। तो इन्हीं सारी बातों के साथ अगर तुमको ये वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए देखते रहिए cinematic bust.